नमस्कार, Daily news Jharkhand में स्वागत है आपका। मैं हूं इम्तियाज अंसारी, प्रस्तुत है समाचार।
मेराल संवाददाता विवेकानंद चौबे की रिपोर्ट। मेराल निवासी महेंद्र महतो पत्नी सत्यवती देवी ने अपने देवर सेंपल कुमार महतो पर छेड़छाड़ करने का आरोप लगाते हुए मेराल थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है, जबकि उसी मामले में आरोपी सेंपल कुमार महतो की पत्नी फूलवंती देवी ने भी अपने भसुर महेंद्र महतो पर बुरी नियत से छेड़छाड़ करते हुए जेवर तथा नकदी लूट लेने का आरोप लगाते हुए थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। महेंद्र की पत्नी सत्यवती का आरोप है कि विगत इकतीस जनवरी को वह घर में अकेली थी। अकेलापन का लाभ उठाते हुए उसका देवर सेंपल कुमार कुशवाहा घर में घुसकर उसके साथ छेड़छाड़ करने लगा। मोहल्ले के बाद परिवार के लोग वहां पहुंच गए। इसी दौरान सेंपल द्वारा मारपीट किए जाने लगा, जिससे परिवार के कई लोगों को चोट आई है। महेंद्र का कहना है कि इस घटना में उसकी पत्नी सतवंती को माथे में काफी चोट लगी। उक्त मामले में मेराल पुलिस द्वारा त्वरित कार्रवाई करते हुए आरोपी सेंपल कुमार कुशवाहा को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। घटना का दूसरा पक्ष सेंपल कुमार कुशवाहा की पत्नी फुलवंती द्वारा भी मेराल थाने में आवेदन देकर अपने भसुर महेंद्र पर उसके घर में घुसकर बुरी नियत से छेड़छाड़ करने, गला का चैन, कंगन सहित तीस हजार रुपए लूट लेने का आरोप लगाते हुए प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। फुलवंती का आरोप है कि इस घटना को लेकर जब वह अपने पति और बेटे के साथ शिकायत करने में महेंद्र के घर पहुंची तो महेंद्र की पत्नी, बेटा और बेटी द्वारा उन लोगों के साथ मारपीट किया गया। इस संबंध में थाना प्रभारी योगेंद्र कुमार ने बताया कि प्रथम आरोपी सैंपल कुमार कुशवाहा को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है तथा पुलिस मामले की गहनता से छानबीन कर रही है।